ग्रामीण स्तरीय हाट बाजार में पसरा शुल्क खत्म करने आदेश की परिपालन करने की मांग को लेकर मरार समाज ने कलेक्टर से लगाई गुहार।
durg कोसरिया मरार पटेल समाज द्वारा chattisgarh के मुख्यमंत्री द्वारा कोसरिया मरार पटेल समाज के शपथ ग्रहण समारोह में पसरा शुल्क की वसूली करने वालों पर कार्रवाई की बात कही, जिसका परिपालन कर ग्रामीण स्तर पर पसरा वसूली पर रोक लगाने की मांग को लेकर सोमवार को बड़ी संख्या में समाज के लोग कलेक्ट्रेट पहुँचे और durg कलेक्टर के नाम ज्ञापन सौंपा और अपनी आवाज बुलंद की। साथ ही पसरा टैक्स की वसूली पर होगी कार्रवाई की मांग की। गौरतलब है कि ज्ञापन देने पहुँचे कोसरिया समाज के पदाधिकारियों ने ये बताया कि पूरे प्रदेश में पहली क्षेत्र को छोड़कर ग्रामीण स्तर पर बाजार पसरा शुल्क लिया जा रहा है। उन्होंने यही बताया। साथ ही उन्होंने बताया कि मरार समाज छोटी छोटी जमीन पर सब्जी उत्पादन कर जीवन यापन करते हैं, जिससे हमें बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है। इस संबंध में मरार समाज के लोगों ने प्रतिक्रिया दी।
निम्न वर्ग समाज से आते हैं, मरार समाज से, और मरार समाज चूँकि छोटे छोटे पसरा के माध्यम से सब्जी भाजी का व्यवसाय करता है और अपने परिवार के जीविकोपार्जन करता है, लेकिन लंबे समय से जो बाजार में जो नीलामी होती थी और पसरा शुल्क लिया जाता था, उससे इनको नुकसान होता था, आर्थिक क्षति पहुँचती थी, क्योंकि छोटे छोटे मात्रा में हम सब्जी भाजी का व्यवसाय करते हैं। तो इसको लेकर मुख्यमंत्री जी से निवेदन किया गया था, जब समाज का एकीकरण हुआ तब उन्होंने घोषणा की थी कि पसरा शुल्क में मुक्ति दी जाएगी, लेकिन पसरा शुल्क में मुक्ति सिर्फ ग्रामीण स्तरों पर हुई थी, शहरी स्तर पर हुई थी नगर निगम क्षेत्र में, लेकिन ग्रामीण स्तर पर यह नहीं हो पाया था। और ग्रामीण स्तर पर भी आदेश जारी संचालनालय से हो चुका है, लेकिन इसके बाद भी इस आदेश का परिपालन कलेक्टर स्तर पर या फिर ग्रामीण पंचायत स्तर पर नहीं किया जा रहा है, जिसे लेकर आज कोसरिया मरार पटेल समाज के durg इकाई ने आज कलेक्टर साहब को ज्ञापन सौंपा है। उनसे निवेदन किया है कि ग्राम पंचायत स्तर पर जो नीलामी प्रथा है उसको खत्म किया जाए और जो छोटे छोटे पसरा के माध्यम से सब्जी भाजी का व्यवसाय करते हैं उनसे पसरा शुल्क ना लिया जाए और इससे मुक्ति दिलाया जाए, जिससे उसके आर्थिक जो है वृद्धि हो, उनको आर्थिक लाभ पहुँचे।
सबसे बड़ी समस्या ये थी कि एक जगह शुल्क माफ़ हो गया था गाँव शहरों में और गांव में वसूली आज भी जारी था। उसी के संबंध में कलेक्टर साहब का ध्यान आकर्षण कराने के लिए आए थे कि हमारा chattisgarh सत्रह तारीख को chattisgarh स्तरीय बैठक रायपुर में chattisgarh कोसरिया पटेल समाज ने मांग रखा था कि पटेल समाज में जो पसरा शुल्क लगाया जाता है उसको माफ़ किया जाए। प्रदेश शासन के मुखिया माननीय भूपेश बघेल जी ने वही प्रस्ताव पर उन्होंने प्रस्ताव हमारे प्रस्ताव को सर्वसम्मति से स्वीकृत करते हुए हमें आश्वस्त किया था कि ये पसरा शुल्क माफ़ कर दिया जाएगा। लेकिन पसरा शुल्क अभी शहरों में बदतूर जारी है, शहरों में माफ़ है, गांव में आज भी जारी है। तो कलेक्टर साहब और प्रशासन का ध्यान हम लोग आकर्षित कराने आए थे। शहर में जिस प्रकार पसरा शुल्क माफ़ कर दिया गया है तो गाँव का भी पसरा शुल्क माफ़ कर दिया जाए ताकि हमारे समाज के लोगों को राहत मिले। क्योंकि हमारा समाज सामान्य समाज है और पसरा शुल्क उनके लिए बहुत भारी शुल्क हो जाता है और उसके उससे उनके आमदनी में कम से कम बढ़ोतरी होगी। ऐसा हम लोगों ने कलेक्टर साहब का ध्यान को उस ओर आकर्षित कराने के लिए आज सभी लोग मिल के आज उनके समक्ष आए हुए हैं। मैं गया पटेल, शहर जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.